पत्थर बाजों और दंगाईयों से निपटने के लिए इसराइल ने एक ऐसा हतियार तैनात कर दिया है जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है इसराइल ने एक ऐसी तक्नीक निकाली है जिससे पत्थर बाज कुछ ही सेकिंड्स में भाग जाएंगी दरसल इसराइल ने देश की सीमा पर तीन ऐसे रोबोटिक हतियार लगाए हैं जिनकी वजह से फिलिस्तीनी खौफ में हैं इसराइल ने वेस्ट बेंक इलाके के पास ये रोबोटिक गंज लगवाई हैं जहां आए दिन फिलिस्तीन और इसराइल के बीच जड़प होती रहती है वेस्टमेंग इलाके में फिलिस्तीनी इसराइल के खिलाफ विरोध जताते हैं पत्थर बाजी करते हैं कई बार तो दंगो जैसी स्थिती पैदा हो जाती है पत्थर बाजों से निपटना इसराइल के लिए एक बड़ी चुनोती बनता जा रहा है पत्थर बाजों और दंगाईयों को खदेडने के समय कई इसराइली पुलिस वाले भी घायल हो जाते हैं लेकिन अब इन उप द्रवियों से निपटने के लिए इसराइल रोबोट्स का सहरा ले रहा है इन रोबोटिक गन्स के जरीए आसू गैस, स्मोक ग्रिनेट यानि धुवा फैलाने वाला बम और स्पंज बुलिट्स छोड़े जाएंगे ये सभी गन्स आर्टिफिशल इंटेलिजेंस टेकनोलिजी की मदद से अपने टार्गेट को तै करती हैं ये रोबोटिक गन्स जानलेवा नहीं है